Omerta ये एक बायोग्राफिकल क्राइम ड्रामा फिल्म है, directed by Hansal Mehta. Ahmad Omar Saeed Sheikh इस पाकिस्तानी मूल के ब्रिटिश टेररिस्ट के जीवन के ऊपर ये फिल्म आधारित है। ये कैरेक्टर प्ले किया है राजकुमार राव ने। उमर के जीवन के 1990 से लेकर के 2008 तक की कुछ महत्वपूर्ण घटनाओं को फिल्म में दिखाया गया है, जैसे कि 1990 से लेकर के 92 तक उसने किस प्रकार से पाकिस्तान में और अफगानिस्तान में ट्रेनिंग ली। उसके बाद 1994 में भारत में जो फॉरेनर्स की किडनैपिंग हुई थी उसको किस प्रकार से उमर ने हैंडल किया था, किस प्रकार से उन फॉरेनर्स की किडनैपिंग उसने की थी। उसके बाद उसकी जेल में उसने किस प्रकार से समय बिताया। उसके बाद में कंधार का जो प्लेन हाईजैक हुआ था, उसके बाद 2002 में वॉल स्ट्रीट के जर्नलिस्ट डेनियल पर्ल की उसने किस प्रकार से हत्या की थी। ऐसी कुछ महत्वपूर्ण घटनाओं को फिल्म में बताया गया है। अब देखिए, किसी भी क्रिमिनल के ऊपर, टेररिस्ट के ऊपर जब फिल्में बनाई जाती है तो ये फिल्में बनाने के दो तरीके होते हैं। पहला तरीका है कि ये जो भी क्रिमिनल्स होते हैं, आतंकवादी होते हैं, इनके लिए हमारे मन में सिंपथी बनाना, इनके कैरेक्टर को ग्लैमराइज करना, जो कि कई सारे फिल्मों में हम देख चुके हैं। ये एक तरीका होता है इनके ऊपर फिल्में बनाने का। मतलब किस प्रकार से गरीबी की वजह से या सरकार ने किस प्रकार से उनके साथ अन्याय किया इसकी वजह से, या फिर शिक्षा न मिलने की वजह से, अनपढ़ होने की वजह से किस प्रकार से ये लोग मजबूरी में आतंकवादी बनते हैं, ऐसा बताकर एक प्रकार से उनके मन में, उनके प्रति समाज के मन में एक सिंपथी पैदा करना, इस प्रकार से एक तो ये फिल्में बनाई जाती हैं। दूसरा तरीका होता है वो है Omerta, जो केवल और केवल सच्चाई हमारे सामने रखती है। मेरे ख्याल से ब्लैक फ्राइडे के बाद पहली बार मैंने ऐसी फिल्म देखी है। ब्लैक फ्राइडे तो चलो फिर भी बहुत लाइट, बहुत ही लाइट फिल्म थी, लेकिन Omerta सच में बहुत ही इंटेंस और डार्क फिल्म है। हंसल मेहता जी को सच में इसके लिए सैल्यूट है। और जो हमारे इंटेलेक्चुअल्स है हमारे देश में, या जो लिबरल्स, सेक्युलर्स, जो मीडिया हाउसेस है या पत्रकार है, जो बड़े बड़े ब्लॉग के ज़रिए, पोस्ट के ज़रिए एक प्रकार से इन आतंकवादियों के लिए एक सिंपथी पैदा करने की कोशिश करते हैं कि किस प्रकार से गरीबी की वजह से या पैसों के लिए, अनपढ़ होने की वजह से कुछ लोग इन लोगों के साथ जुड़ते हैं, जो कि जिसमें कुछ भी सच्चाई नहीं है। उन लोगों के मुंह पर ये फिल्म एक टाइट स्लैप है, करारा तमाचा है। हंसल मेहता जी ने जो भी सच्चाई है वो पूरी तरीके से हमारे सामने रखने की कोशिश की है। उमर एक बहुत ही पढ़ा लिखा युवक है, उसके सामने करियर है, उसका पूरा जीवन है, उसकी फैमिली उसको पूरी तरीके से सपोर्ट कर रही है, बहुत ही अच्छी लाइफस्टाइल है। लेकिन फिर भी फ़िलिस्तीन में, अफगानिस्तान में, कश्मीर में जब आतंकवादियों को मारा जाता है तो उन आतंकवादियों को सपोर्ट करने के लिए ये उन आतंकवादी संगठनों के साथ जुड़ता है उमर, जो निर्दोषों की जान लेते हैं, निर्दोष नागरिकों की हत्या करते हैं। उसके बाद में किस प्रकार से उनको बताया जाता है कि तुम्हारा सबसे पहला टारगेट है अमेरिकी नागरिक, जो ब्रिटिश नागरिक है वो, लेकिन गलती से भी इजराइल के नागरिकों को तुमको छूना नहीं है। इजराइल से किस प्रकार से ये पूरे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस डरते हैं, ये भी इस फिल्म में हमें बताया गया है। इसके अलावा पाकिस्तान किस प्रकार से मीडिया रिपोर्ट्स को मैनिपुलेट करता है, इंटरनेशनल लेवल पर किस प्रकार से सभी को बेवकूफ़ बनाता है और इन आतंकवादियों को वो किस प्रकार से पनाह देता है, उनका संरक्षण करता है, ये भी इस फिल्म में हमें बताया गया है। मेरे ख्याल से इससे बढ़िया फिल्म मैंने पिछले कई सालों में नहीं देखी है। इतनी ज़्यादा इंटेंस, डार्क और एकदम हमें अंदर से झकझोर देने वाली इतनी बढ़िया फिल्म मैंने पिछले कई सालों में नहीं देखी है। मुझे अभी तक विश्वास नहीं होता कि ये फिल्म मैंने थिएटर में देखी है। और ये कितनी दुख की बात है साथ ही साथ में कि हमें ऐसी फिल्में देखकर आश्चर्य होता है कि ये फिल्म सेंसर बोर्ड ने कैसे पास कर दी, कैसे ये फिल्म रिलीज़ हो गई। उल्टा होना ये चाहिए कि जब किसी फिल्म में किसी आतंकवादी का समर्थन किया जाता है या यूँ कहें कि उनके प्रति एक सिंपैथी क्रिएट करने की कोशिश की जाती है, आतंकवाद को मजबूरी का, गरीबी का चोला ओढ़ाया जाता है, जब ऐसी फिल्में रिलीज़ होती है तब हमें आश्चर्य होना चाहिए कि यार किस प्रकार से कोई व्यक्ति इन आतंकवादियों का समर्थन कर सकता है, गरीबी का नाम देकर, सरकार ने अन्याय किया इस बात का नाम देकर, या फिर अनपढ़ होने का नाम देकर। जब ऐसी फिल्में बनाई जाती हैं तब हमें आश्चर्य नहीं होता है। लेकिन Omerta जैसी फिल्म जिसमें सच्चाई बताई गई है पूरी तरीके से, रियल फुटेजेस को लेकर के, रियल मीडिया रिपोर्ट्स को लेकर के, पूरी तरीके से सच्चाई हमें इन टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस की हमें बताई गई है, कैसे ये प्लानिंग करते हैं, किस प्रकार से ये इन युवाओं को ट्रेनिंग दी जाती है, और ये कहीं पर भी पैसों के लिए ये बिल्कुल भी नहीं करते। इसके लिए कोई भी एक्सक्यूज़ नहीं हो सकता कि इस वजह से कुछ लोग इससे जुड़ते हैं या उस वजह से कुछ लोग इससे जुड़ते हैं। नहीं, ऐसा कभी भी कोई एक्सक्यूज़ आतंकवाद के लिए नहीं हो सकता है। और यही बात हंसल मेहता जी ने Omerta के ज़रिए हमें बताई है। Omerta एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म है और इसीलिए इसको जितना हो सके रियलिस्टिक रखने की कोशिश की गई है। फिल्म के लगभग 70% डायलॉग्स इंग्लिश में हैं, लेकिन वो हम बहुत ही आसानी से समझ सकते हैं और फिल्म में सबटाइटल्स भी है। और इस फिल्म का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है ऑब्वियसली राजकुमार राव। उन्होंने अपने जीवन का आज तक का सबसे ग्रेट परफॉर्मेंस दिया है। इस पूरी फिल्म में कहीं पर भी वो अपने चेहरे पर कुछ ज़्यादा एक्सप्रेशंस लाने की कोशिश नहीं करते हैं, लेकिन उनकी आंखों में वो दहशत, वो दरिंदगी हम साफ तौर पर राजकुमार राव जी की आंखों में देख सकते हैं। इतना बढ़िया परफॉर्मेंस उन्होंने यहाँ पर फिल्म में दिया है। और फिल्म के एंडिंग में जब वो एक अभी मैं आपको ज़्यादा स्पॉयलर्स नहीं दूंगा, लेकिन जो एक गला रेतने वाला सीन है ना, अब वो किसका है क्या है वो आप फिल्म में देखिए, लेकिन सच में वो इतना ज़्यादा वायलेंट है और सच में ग्राफिक वायलेंस भी है फिल्म में ढेर सारा। और वो उस समय, उस सीन के समय जो आवाज़ें हमारे कानों में आती है ना, सच में दिल दहलाने वाली ये फिल्म है। और इसमें कोई शक नहीं कि ये एक ऑस्कर मटेरियल है। और इस साल भारत की तरफ से अगर किसी फिल्म को ऑस्कर के लिए भेजा जाना चाहिए तो वो बिना किसी शक के Omerta ही है। तो दोस्तों, Omerta एक शैतान के जीवन की दिल को दहला देने वाली और बहुत ही टेरिफिक ऐसी क्राइम थ्रिलर फिल्म है। आप सभी को एक बार तो ये फिल्म ज़रूर ज़रूर देखनी चाहिए। मैं इस फिल्म को रेटिंग दूंगा 10 आउट ऑफ 10 स्टार्स की। और ये हमारी इस साल की पहली बॉलीवुड की फिल्म है जिसे मैंने 10 में से 10 स्टार्स दिए हैं। तो आप सोच सकते हैं फिल्म कितनी कितनी ज़्यादा ग्रेट होगी। अगर आपने ये फिल्म देखी तो आपको ये फिल्म कैसी लगी मुझे आप नीचे कमेंट में ज़रूर बताइए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को Subscribe ज़रूर करिए। ये वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।